नमस्कार किसान भाईयो, सयाजी सीट्स की खेती की पार्शाला सीरीज में आपका स्वागत है आज के वीडियो का विशह है सहफसली खेती के शांदार फाइदे हमारा देश खेती के लिए जाना जाता है लेकिन कई किसानों को खेती के पुराने तरीकों की बज़े से चुनोतियों का सामना करना पड़ता है लेकिन अब आपको ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं क्योंकि सहफसली खेती आपकी खेती बाड़ी और आपकी जीवन में एक बड़ा बदलाव ला सकती है सहफसली खेती, खेती की एक ऐसी शांदार तकनीक है जहां आप अपनी मुख्यों फसल के साथ दूसरी ऐसी फसले लगाते हैं जो एक दूसरे को सहायता करते हुए उसका पोशन करती है इससे कम मेनत में आपको दो गुना लाब मिलता है आपके संसादनों का अधिकतम उपयोग होता है आपकी फसलों को उचित रूप से पानी और पोशक तत्व मिलता है किवल इतना ही नहीं, सहफसली खेती से प्राकुरतिक रूप से कीट और बीमारिया भी दूड रहती है इससे दवायों की जरूरत भी कम हो जाती है प्रणालिया मिट्टी की संरचना में सुधार कर पोशक ततों की उपलब्दता को बढ़ाती है जिससे फसलों में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ती है यहाँ पर आपके पैसों की भी बचत होती है चना, मूंग और अरहर जैसी दलहनी फसले मिट्टी में नाइट्रोजन को इखटा करती है जिससे आपकी मुख्य फसल को मुफ्त में नाइट्रोजन मिल जाता है अगर आप अपनी फसलों की खराब मौसम से रक्षा करना चाहते हैं तो सहफसली खेती अपनाए खेती की यह प्रभावशाली टक्निक पौदो को एक दूसरे की देखभाल करने और शुरक्षित रहने में मदद मिलती है भाईयो अगर आप सहफसली खेती करते हैं तो आपकी फसल लागत का ज्यादा तर खर्च आपके द्वारा लगाई गई दूसरी फसल से निकल जाता है जिससे मुख्यो फसल की पूरी आए आपके लिए एक मुनाफ़ा बन जाती है किसान भाईयो सहफसली खेती आपके हरे भरे खेत और उज्वल भविश्य का मार्ग है तो खेती के इन लापों से बंचित न रहे